जय श्री राम दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे पावरफुल सीक्रेट के बारे में बताने जा रहा हूं जो आपके लिए चमत्कारिक तौर पर काम करेगा। विश्वास मानिए, यह सौ प्रतिशत कार्य करेगा। अगर आप किसी भी तरह से इस वीडियो में आ गए हैं तो समझ लीजिए आपकी मनोकामना पूरी होने वाली है। आप अपने जीवन की सभी मुश्किलों को दूर कर सकते हैं और अपनी हर इच्छा पूरी कर सकते हैं। तो ऐसा कौन सा मंत्र है, कौन सी सीक्रेट पावर है जो आपकी किसी भी मनोकामना को पूरा कर सकता है? दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले जो नियम है वो है आपका बिलीव सिस्टम, यानी आस्था और विश्वास। अगर आपका विश्वास मजबूत है तो कोई भी टेक्निक फॉलो करिए, आपको रिजल्ट सौ प्रतिशत मिलेगा। अब मैं आपको ऐसा समय बता रहा हूं कि यदि आप उस समय पर यह टेक्निक करते हैं तो आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा। बस करना आपको इतना है, इस समय को सही से उपयोग में लाना है, समय की पावर को समझना है। तो वो समय क्या है, चलिए वो जानते हैं। समय है ग्यारह ही ग्यारह, बल्कि ये ग्यारह है ग्यारह दिन के नहीं, रात के ग्यारह ही ग्यारह है। यह ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट जो आपकी जिंदगी बदल सकते हैं। आपको जब भी, जिस दिन भी यह वीडियो मिले, आप उसी रात इस टेक्निक को फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए कोई विशेष दिन नहीं है। जब भी आपको यह वीडियो मिले उसी रात आपको यह करना है। हो सकता है जब आपको यह वीडियो मिले तब रात में ग्यारह ग्यारह हो चुके हो, तो आप अगले दिन रात ग्यारह ग्यारह यानी कि ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर वीडियो को शुरू कर सकते हैं। अगर आप सब कुछ करके थक गए हैं और आपको सफलता नहीं मिल रही है तो प्लीज एक बार मेरे कहने से हनुमान जी पर विश्वास के साथ इस विधि को करके देखिए, क्योंकि जब तक आप किसी चीज पर विश्वास नहीं करोगे और पेशेंस नहीं रखोगे तब तक आपको वो चीज नहीं मिलेगी। इसलिए किसी भी विधि को पूर्ण विश्वास के साथ कीजिए, तब सौ प्रतिशत आपकी वो मनोकामना जरूर पूरी होगी। अगर कोई मनोकामना बहुत बड़ी है और काफी समय से आप उसके लिए काम कर रहे हैं और बहुत सारी अड़चनें आ रही है, लेकिन मनोकामना पूरी नहीं हो रही है, लगातार बहुत सारी रुकावटें आ रही हैं और आप सभी चीज ट्राई करके थक गए हैं, तो एक बार आप मेरे कहने पर इस टेक्निक को फॉलो कीजिए। हो सकता है अब आप यह भी सोच रहे होंगे कि ग्यारह ग्यारह पर ही मनोकामना को पूर्ण करना क्यों जरूरी है। तो मैं आपको बता दूं, रात में यह एक ऐसा चमत्कारी समय होता है जिस समय यूनिवर्स यानी ब्रह्मांड के सारे दरवाजे खुले होते हैं।
इस समय पर आप कोई भी चीज या कोई भी मनोकामना मांगोगे तो वो जरूर पूरी होगी और ये टेक्निक ट्राइड एंड टेस्टेड है। वैसे तो इसके रिजल्ट सेम डे में ही मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपको 24 घंटे में नहीं तो 11 दिन में आपको इसके रिजल्ट जरूर मिलेंगे। आपकी अगर मनोकामना बहुत बड़ी है, अब आपको इसके रिजल्ट कितने जल्दी मिलेंगे ये सिर्फ आप पे डिपेंड करता है, क्योंकि जितना मजबूत आपका विश्वास होगा उतनी जल्दी आपको इसके रिजल्ट मिल जाएंगे। ऐसे में आपको यह टेक्निक 11 दिनों तक करनी है और इन 11 दिनों में आपको इसका चमत्कार जरूर देखने को मिलेगा। रात के समय ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट में आपको यह टेक्निक करनी है। सबसे महत्वपूर्ण बात, जब भी आप इस टेक्निक को करें उस वक्त आपका मन बिल्कुल शांत होना चाहिए। कोई भी नेगेटिव थॉट आपके दिमाग पर ना हो। आप बिल्कुल शांत होकर ही इस टेक्निक को करें। अब आपको करना बस इतना सा है, एक सफेद प्लेन कागज ले लेना है। वैसे तो आप कोई भी कागज ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करना प्लेन कागज ही हो, बहुत अच्छा होगा। और पेन आपको काला नहीं लेना है। उसके अलावा आप किसी भी पेन का इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब आपको काले पेन को अवॉइड करना है। अब आपको अपनी कोई भी मनोकामना ले लेनी है, लेकिन ध्यान रहे एक बार में एक ही मनोकामना पूर्ण होगी, इसलिए एक बार में बहुत सारी मनोकामना नहीं लेनी है। एक बार में सिर्फ एक ही मनोकामना पर काम करना है। जैसे बहुत समय से आपकी कोई मनोकामना पूरी नहीं हो रही है, जिस मनोकामना को पूरा करने के लिए आप बहुत उतावले हो रहे हैं, तो कागज पर जो कि आपकी मनोकामना है उसे 11 बार लिखना है। जैसे कि आपकी कोई मनोकामना नौकरी से रिलेटेड है, पैसे से रिलेटेड है, नए घर, कोई एग्जाम, शादी या किसी भी चीज से रिलेटेड है, तो आप अपनी मनोकामना को 11 बार लिखेंगे। आपको लिखना है thank you dear universe, thank you, thank you, thank you, thank you Hanuman ji, thank you Neem karoli Baba. जिस पर भी आपको विश्वास हो, जिसे आप बहुत मानते हो, उनको यह लिखना है, धन्यवाद बाबा, मुझे मेरी मनपसंद नौकरी मिल गई है, thank you, thank you, thank you, धन्यवाद, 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 thank you universe, मुझे मेरी मनपसंद चीज मिल गई है। या जो भी आपकी मनोकामना है उसे लिखना है। कोशिश करना एक ही लाइन में आपकी मनोकामना आ जाए और सेम लाइन कोई 11 बार रिपीट करना है। लिखने के बाद आप उस कागज को अपनी तरफ 2 बार फोल्ड करके अपने दिल से टच करना है और दाहिने हाथ से टच करते हुए आंखें बंद कर लेनी है और 11 सेकंड के लिए अपने इष्ट, अपने भगवान को याद करके उनका शुक्रिया अदा करें। ऐसा महसूस कीजिए आपकी मनोकामना पूरी हो चुकी है। उसके बाद इस मंत्र को बोलना है, ओम एनते रक्षाय नमः। इस छोटे से मंत्र को भी 11 बार बोलना है। चलिए एक बार साथ में 11 बार बोलते हैं। ओम एनते रक्षाय नमः, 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 ओम एनते रक्षाय नमः। अपनी मनोकामना को कागज में लिखने के बाद इस पूरी प्रक्रिया को करने में आपको ज्यादा समय नहीं लगेगा। ज्यादा से ज्यादा आपको पांच मिनट लग जाएंगे। अब आप उस कागज को अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाइए। ऐसा आपको ग्यारह दिनों तक लगातार करना है। लिखना एक ही बार है, लेकिन रोक उस मंत्र को ग्यारह बार बोलकर वापस इस कागज को अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाना है। एक बार मैं आपको पूरा प्रोसेस रिपीट कर देता हूं। सबसे पहले एक प्लेन सफेद कागज पर ग्यारह बार अपनी विश को लिखना है। उस कागज को दो बार फोल्ड करके अपनी तरफ रख देना है और अपने हार्ट यानी दिल से टच करना है और फिर अपना दहना हाथ उस कागज पर रखकर अपनी विश की कल्पना करनी है। उसके बाद मैंने जो मंत्र बताया उसको ग्यारह बार बोलना है। मंत्र ओम एनते रक्षाय नमः। बस आपको ग्यारह दिनों तक इस प्रोसेस को करना है, वो भी सोने से पहले। फिर देखना आपको इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आपकी इच्छा सौ प्रतिशत पूरी होगी, यह मेरा वादा है। ग्यारह दिनों के बाद बताना आपको सक्सेस मिली या नहीं, लेकिन मैं यह दावे के साथ कह सकता हूं आपकी इच्छा सौ प्रतिशत पूरी होगी। लेकिन किसी भी टेक्निक के लिए दो चीजों का होना बहुत जरूरी है। पहला है आपका बिलीव सिस्टम, दूसरा आपको डेस्परेट बिल्कुल भी नहीं होना है। अगर आप डेस्परेट हो जाओगे तो कोई भी चीज आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि डेस्परेट के कारण अक्सर मन में नेगेटिव ख्याल आने लगते हैं। यही सोच आपकी मनोकामना पूरी होने में रुकावटें उत्पन्न करती है। इसलिए आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। आप यूनिवर्स को यह यकीन दिला दीजिए यह कि आपने सब कुछ उनके हाथों में सौंप दिया है, जो करना है परमात्मा को करना है। फिर देखना आपके जीवन में हर दिन चमत्कार होता है। तो दोस्तों, आप अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ जरूर शेयर करें। कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखे। आपकी मनोकामना सौ प्रतिशत पूरी होगी और इसे अपने बाकी दोस्तों के साथ शेयर जरूर। जय श्री राम, जय हनुमान, जय Neem karoli baba.